नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 7 July 2022 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। आज तीन इश्यूज हम डिस्कस करेंगे, तीनों डिटेल से। सबसे पहले आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे, असम में हर साल बाढ़ आती है क्यों, क्या रीजंस हैं, क्या उपाय किए गए हैं, क्या किया जा सकता है। काफी सुर्खियों में है असम की बाढ़, काफी तबाही मची है। तो दो तीन आर्टिकल्स को कंपाइल करके ये आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे असम की फ्लड्स से संबंधित। दूसरा आर्टिकल हिंदू का इंडिया यूरोपियन यूनियन रिलेशंस से संबंधित। तीसरा काफी अच्छा एथिक्स का आर्टिकल है, फार्मास्यूटिकल कंपनीज के द्वारा डॉक्टर्स को जो फ्रीबीज दी जाती है ना एज ए ब्राइब, उससे संबंधित। तीनों आर्टिकल्स हम डिस्कस करना स्टार्ट करें उससे पहले आज एक एस्पायरेंट ने ना मेल पे काफी अच्छा एग्जाम्पल शेयर किया मोरालिटी का, राहुल उनका नाम था। आर्टिकल ये है, बिहार के एक प्रोफेसर हैं जो कि कौन से महाविद्यालय में पढ़ाते हैं, मुजफ्फरनगर में नीतीश्वर महाविद्यालय, नाम है प्रोफेसर का ललन कुमार। इन्होंने ना अपने 32 महीनों का वेतन लौटा दिया। क्यों? क्योंकि उन्होंने पढ़ाया ही नहीं, स्टूडेंट थे नहीं, हिंदी के लिए, हिंदी को पढ़ाने के लिए क्लासें लगी नहीं, लेकिन इन्होंने ज्वाइन कर लिया था। 32 महीनों तक इन्होंने एक भी क्लास ली। इन्होंने कहा कि मुझे ट्रांसफर कर दीजिए, किसी दूसरे डिपार्टमेंट में नहीं किया गया। तो इन्होंने कहा कि 32 महीनों तक मैंने पढ़ाया ही नहीं तो मैं उसका वेतन किस लिए लूं, मेरी आत्मा नहीं मान रही है। तो इन्होंने कहा कि मैं ये वेतन लौटाना चाहता हूं 24 लाख का। ये देखो आज के समय में बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है मोरालिटी का, ये हम एथिक्स में इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल असम में हर साल आने वाली फ्लड्स से संबंधित है। आप जीएस पेपर 3 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? देखो, असम में हर साल बाढ़ आती है जिसकी वजह से बहुत नुकसान होता है। नुकसान किस किस चीज का होता है वो आगे डिटेल से आएगा, लेकिन फ्यू कीवर्ड्स में अगर मैं समराइज करूं, प्रॉपर्टी का नुकसान होता है, बहुत से एनिमल्स मारे जाते हैं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है वो रुक जाता है क्योंकि ट्रैक्स जो हैं वो बिल्कुल सबमर्ज हो जाते हैं, सिर्फ बोट चलती है, फसलें तबाह हो जाती हैं, जनजीवन बुरी तरह से प्रभावित होता है। लेकिन देखो क्वेश्चन ये उठता है कि ब्रह्मपुत्र वैली में हर साल बाढ़ आखिरकार आती क्यों है? ये डिस्कस करना देखो इसलिए भी जरूरी है क्योंकि फ्लड्स की जो इंटेंसिटी है ना पिछले कुछ सालों में वो इंक्रीज होती जा रही है। मतलब हर साल फ्लड और ज्यादा तबाही मचाती आ रही है। तो अब जरूरी हो गया है कि सरकार ठोस कदम उठाए। सरकार ठोस कदम देखो तभी उठा सकेगी जब रीजंस पता होगा कि हाँ ये रीजंस हैं और अब कुछ करना है। तो बेसिक्स से हम इस आर्टिकल को डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। फ्लड का क्या मतलब होता है? फ्लड का सिंपल मतलब देखो ये होता है, जैसे नदी है, नदी की पानी की कैपेसिटी से ज्यादा अगर नदी में पानी आ जाएगा फॉर एग्जाम्पल नदी में पानी को एकोमोडेट करने की कैपेसिटी है चार यूनिट, लेकिन पानी ज़्यादा है, पांच यूनिट है, तो पानी कहाँ जाएगा? नदी के बाहर जाएगा। बाहर के जो एरिया हैं वो सबमर्ज होने लगेंगे, बाढ़ आ जाएगी। तीन रीजंस की वजह से बाढ़ आती है। या तो एकदम से बारिश आ जाए बहुत ज़्यादा, मतलब दो घंटे के अंदर अंदर इतनी ज़्यादा बारिश आ गई कि पानी जो है आगे फ्लो ही नहीं कर सका आगे नदी के अंदर, और वो पानी की एम्बैंकमेंट को पार करके बाहर आ गया। दूसरा रीजन ये हो सकता है कि बारिश जो है वो धीरे धीरे आ रही है, धीरे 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 धीरे, लेकिन लगातार आए जा रही है, आए जा रही है, तो आगे भी पूरी नदी में कैपेसिटी नहीं है पानी को एकोमोडेट करने की, तो जाहिर तौर पर पानी बाहर आएगा। इसमें देखो वो रीजन भी शामिल है कि ग्लेशियर्स के मेल्ट होने से नदी में पानी का जो लेवल है वो धीरे धीरे बढ़ता जाता है। हिमालय से फॉर एग्जांपल नदी निकलती है, वहां पे ग्लेशियर्स मेल्ट हो रहे हैं, तो शुरू से ही बर्फ अगर पिघलेगी तो पानी आएगा नदी में और धीरे धीरे पानी का जो लेवल है वो नदी में इंक्रीज होता जाएगा। उसके बाद लास्ट में है कोस्टल फ्लड्स। जैसे देखो कोई साइक्लोन आ गया, साइक्लोन की वजह से सुनामी आ गई, सुनामी आ गई तो पानी, आपने देखा होगा जैसे 2004 में सुनामी लहरें आई थी, पानी एकदम से कोस्ट से बाहर आता है और भारी तबाही मचाता है। तो ये मेनली तीन रीजंस हैं जिसकी वजह से फ्लड्स आती हैं। इसके बाद अब हम स्पेसिफिकली बात करते हैं असम की। असम में हर साल बाढ़ क्यों आती है? देखो असम जो है ना वो हिमालयस के फुट हिल्स में है। फॉर एग्जाम्पल ये हिमालयस हैं, यहाँ पे असम है, और यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट वैलीज हैं, एक ब्रह्मपुत्रा वैली और एक बराक वैली। रिवर्स के नाम पर इन वैलीज के नाम हैं। बात करें ब्रह्मपुत्र की, ये देखो असम से होके गुजरती है और टोटल लेंथ है ब्रह्मपुत्र रिवर की असम में 650 किलोमीटर और एवरेज जो विड्थ है वो है 5.46 किलोमीटर। मतलब चौड़ाई जो है रिवर की वो एवरेज है 5.46 किलोमीटर। तो ये मुख्य रिवर हैं असम में जो फ्लड प्लेन्स बनाती हैं। चूंकि देखो ये हिमालय से निकलती हैं, कैलाश रेंज से निकलती हैं, तो आते आते हिमालय से आते आते रिवर में बहुत सारे ना सेडिमेंट्स आ जाते हैं। जैसे पहाड़ को काट के निकली तो मिट्टी जो पहाड़ से निकली, पत्थर जो पहाड़ से निकले, वो सारे रिवर्स के साथ जुड़ जाएंगे और रिवर्स के साथ साथ आगे चलते रहेंगे। अब जब तक देखो पहाड़ों में रिवर चल रही है तो ग्रेविटी के हिसाब से फोर्स ज्यादा है, ये भारी भरकम मिट्टी, पत्थर, कंकड़, चट्टाने लेके रिवर आगे बढ़ती रहती है। लेकिन जैसे ही प्लेन एरिया में आती है ना रिवर, तब फोर्स कम हो जाती है। इस वजह से वो सारी मिट्टी जो पहले लेके चल रही थी ना, कंकड़, मिट्टी, चट्टाने, वो धीरे धीरे अब जमा करना स्टार्ट कर देती हैं। अब देखो रिवर की जो कैपेसिटी है ना वो पानी को एकोमोडेट करने की और ज्यादा कम हो जाती है, क्योंकि सारी जो मिट्टी वो कैरी कर रही थी उसने जमा कर दिया, डिपॉजिट बना दिया। अब सेडिमेंटेशन इतना ज्यादा हो गया, यानी मिट्टी कंकड़ वगैरह इतने ज्यादा जमा हो गए कि पानी को एकोमोडेट करने की रिवर की जो कैपेसिटी है वो और ज्यादा कम हो गई।
सीधा सा लॉजिक है। बिगिनर्स को बताऊं एक एग्जांपल की सहायता से, मान लीजिए गिलास है, गिलास में पानी आता है एक लीटर, लेकिन अगर आप इसमें थोड़े कंकड़ डाल दोगे, जैसे वो कौवा वाली कहानी आपने सुनी होगी, तो पानी ऊपर आ जाएगा, गिलास की जो कैपेसिटी है वो कम हो जाएगी, पानी बाहर आ जाएगा। अगर फुल पानी था पहले, अगर आप पत्थर डालोगे तो उसी प्रकार से रिवर के साथ होता है। गर्मियों में ये ज्यादा इसलिए होता है क्योंकि गर्मियों में ग्लेशियर्स पिघलते हैं, तो शुरू से नदी ज्यादा पानी लेके चलती है, और ज्यादा पानी लेके चलेगी तो सोइल ज्यादा इरोड करेगी पहाड़ों में, सोइल ज्यादा इरोड करेगी तो ये जो सेडिमेंटेशन है ज्यादा कैरी करेगी, ज्यादा डिपॉजिट करेगी, इसलिए गर्मियों में ये फेनोमेनन और भी ज्यादा इंटेंस हो जाता है। इसके अलावा देखो गर्मियों में आपको पता है मानसून भी काफी ज्यादा इंटेंस आता है नॉर्थ ईस्ट में, और चेरापूंजी में तो सबसे ज्यादा बारिश होती है। चेरापूंजी हालांकि असम में नहीं है, मेघालय में है, लेकिन मेघालय और असम दूर नहीं है ना, पड़ोसी राज्य हैं। Water resources ministry of Assam का कहना है असम में ब्रह्मपुत्र बेसिन एरिया में 85% जो बारिश होती है ना वो तो मानसून के मंथ्स में ही हो जाती है, बाकी बचे हुए महीनों में तो सिर्फ 15% बारिश होती है बारिश होती है। इसके अलावा अप्रैल मई में काफी थंडरस्टॉर्म भी आते हैं। ऑलरेडी जब जब देखो सोइल सैचुरेट हो, उसके बाद में थंडरस्टॉर्म एक्टिविटी की वजह से हैवी रेन आए, तो फिर सोइल की भी जो कैपेसिटी है ना पानी को एब्जॉर्ब करने की, वो कम हो जाती है। ऐसी सिचुएशन में फिर क्या होगा? ऐसी सिचुएशन में पानी अब नदी से बाहर आने लगेगा, बाहर आने लगेगा तो कई कई किलोमीटर्स तक फैल जाएगा, बहुत सारा एरिया सबमर्ज हो जाएगा। अब ऐसी सिचुएशन में फिर लोगों की इंटरनल डिस्प्लेसमेंट स्टार्ट हो जाती है। आप क्या कर सकते हो कि नदी से पानी बाहर ना आए, आप ना इंबैंकमेंट बना सकते हो इस प्रकार के। ये देखो इंबैंकमेंट मतलब एक दीवार टाइप का स्ट्रक्चर नदी के किनारे आप जो देखते हो, ताकि ये इंश्योर करने के लिए नदी का पानी बाहर ना आए। अब देखो इंबैंकमेंट्स ना ब्रह्मपुत्र रिवर के आसपास काफी बने हुए हैं, 1960s से ही बनाए गए थे फ्लड्स को कंट्रोल करने के लिए, लेकिन आज 60 साल हो गए, इनमें से ज्यादातर ये जो दीवारें हैं ना नदी के किनारे पर इंबैंकमेंट्स हैं, वो अब कमजोर हो चुकी हैं, काफी बैड कंडीशन में है। वो भी नदी का पानी जो है वो उन्हें बहा के ले जाता है, पानी को रोक नहीं पाता बाहर आने से, बल्कि पानी के साथ बह जाती हैं ये दीवारें भी। इसके अलावा देखो वैसे कुछ और रीजंस भी हैं जिसकी वजह से फ्लड्स आती हैं। पॉपुलेशन डेंसिटी काफी ज्यादा इंक्रीज हो गई है आसाम में। 1940-41 में तो सिर्फ 9 से लेकर 29 पीपल पर स्क्वायर किलोमीटर थी, लेकिन 2011 के सेंसस के अनुसार बढ़ के हो चुकी है 398 पर स्क्वायर किलोमीटर। इतनी ज्यादा पॉपुलेशन अगर बढ़ेगी तो स्टेट की इकोलॉजी पे तो असर पड़ेगा ना। डिफॉरेस्टेशन काफी ज्यादा हुआ है।
पेड़ जो है वो मिट्टी को जकड़ लेते हैं, मजबूत बनाते हैं। पहाड़ों में अगर ज़्यादा पेड़ होंगे तो मिट्टी ज़्यादा इरोड नहीं होगी, सॉइल इरोजन कम होगा। हिल्स काटी गई हैं रास्ते बनाने के लिए, इंक्रोचमेंट काफ़ी हुआ है, वेटलैंड्स का डिस्ट्रक्शन हुआ है, जिसकी वजह से भी फ्लड कंडीशन जो है वो इंटेंस हो जाती है। आने वाले समय में तो देखो क्लाइमेट चेंज हो रहा है, आपको पता है, रेनफॉल और भी ज़्यादा एक्सट्रीम होने वाला है, ग्लेशियर्स काफ़ी तेज़ी से पिघल रहे हैं। तो ये सब चिंता की बातें हैं कि आने वाले समय में असम में जो बाढ़ है वो और ज़्यादा आएंगी, ये काफ़ी चिंता की बात है। तो ये तो हमने देखो मुख्य रीजंस की बात की। मिसलेनियस में कुछ अदर फैक्टर्स के बारे में भी आप लिख सकते हो, जैसे असम में ड्रेनेज सिस्टम अच्छा नहीं है पानी की निकासी के लिए, अर्बन ग्रोथ जो हो रही है बहुत अनप्लान्ड तरीके से हो रही है, अंधाधुंध डैम्स को और हाइड्रो प्रोजेक्ट्स को कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है, तो ये भी कुछ एक्स्ट्रा रीजंस हैं। एक चीज यहाँ पे डिसएडवांटेज तो काफी आपको पता है, जैसा शुरुआत में भी मैंने आपको बताया बहुत से एनिमल्स मारे जाते हैं। अगर देखो एनिमल्स की स्पेसिफिकली आपको थोड़ा सा डिटेल से बताऊं ना, जैसे लो लाइंग एरिया में फ्लड आएगी, for example Kaziranga national park में, तो फिर ये जो एनिमल्स है ना वो हाई लाइंग एरिया की तरफ भागते हैं अपनी जान बचाने के लिए। फॉर एग्जाम्पल कार्बी एंगलोंग हिल्स में, तो रास्ते में फिर हाईवेज भी आएंगे, जैसे एन एच थर्टी सेवन, एकदम से हाईवेज आएंगे तो एनिमल्स की जान चली जाती है टकरा के व्हीकल से। और बहुत बार जो पोचर्स होते हैं यानी शिकारी, वो एनिमल्स की वल्नरेबिलिटी का फायदा उठाते हैं। उन्हें पता है कि अब बाढ़ आ चुकी है, एनिमल्स इस तरफ जा रहे हैं, तो उनके लिए शिकार करना आसान हो जाता है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट इस प्रकार से ध्वस्त हो जाता है, सिर्फ बोट चलती हैं, मछुआरे मछली नहीं पकड़ पाते इसलिए बोट चलाने लगते हैं। कहने का पॉइंट है ट्रांसपोर्ट सिस्टम पूरा ध्वस्त हो जाता है। काफ़ी एक्सपेंसिव पड़ती है बोट तो 100-100 मीटर आगे जाने के लिए 100 रुपये। तो ये डिसएडवांटेजेस तो आपको बहुत पता है बाढ़ के क्या होते हैं, लेकिन अगर एडवांटेजेस यूपीएससी पूछे तो दो तीन एडवांटेजेस भी आप लिख सकते हो, थोड़े लो प्रोफाइल में, मतलब हल्के फुल्के एडवांटेजेस। जैसे कि देखो ऐसी सिचुएशन में ना फिशेस काफ़ी प्रोड्यूस होती हैं और फ्लड प्लेन इकोसिस्टम रिजुविनेट हो जाता है, यानी पानी रिचार्ज हो जाता है। इसके अलावा सोइल थोड़ी फर्टाइल हो जाती है। तो ये कुछ एडवांटेजेस आप लिख सकते हो। अब लास्ट में बात करते हैं क्या करना चाहिए फ्लड्स को रोकने के लिए। सबसे पहले देखो ज़्यादा अच्छा क्रेडिबल इंफॉर्मेशन सिस्टम होना चाहिए। जैसे जो अथॉरिटीज़ हैं बताती हैं कि फ्लड आ सकती हैं, वो अच्छे से बताएं ताकि लोकल लेवल पे अथॉरिटीज़ भी तैयार हो सकें, रेजिडेंट्स को भी अलर्ट किया जा सके कि बाढ़ आने वाली है, आप चले जाइए या फिर पहले से तैयारी करके रखिए, जो भी है। दूसरा, काजीरंगा को प्रोटेक्ट करना जरूरी है। देखो काजीरंगा नेशनल पार्क जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर इकोलॉजी के हिसाब से देखें।
और नेशनल पार्क का मतलब सिर्फ पेड़ पौधे नहीं होता, जो भी वाइल्ड लाइफ वहां पे मौजूद है। तो बाढ़ जब आती है काजीरंगा नेशनल पार्क में, एनिमल्स के लिए एक प्रॉपर कॉरिडोर तैयार करना कि वो नेशनल हाईवे को क्रॉस कर सकें बिना टकराए व्हीकल से, बिना जान गंवाए, ऐसी ऐसी छोटी छोटी चीज़ों पर ध्यान देना जरूरी है। इसके अलावा एक और सजेशन जो दिया जाता है वो है स्लूस गेट्स कंस्ट्रक्ट करना। स्लूस गेट्स ये नदी के ऊपर होते हैं और इससे ना पानी का लेवल कंट्रोल किया जा सकता है। ये जितने ज़्यादा गेट होंगे उतना ही पानी का लेवल जो है वो अच्छे से रेगुलेट किया जा सकता है रिवर में। दूसरे मेजर्स जैसे देखो असम में भी एक centre for disaster management establish करने की आवश्यकता है, जो इन सभी स्टेप्स को लिए जा रहे हैं बाढ़ को रोकने के लिए, उनकी इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन को मॉनिटर कर सके। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद next article India European Union relations से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो आपको पता है काफी सारे देशों ने अब ये कमिटमेंट कर दी है कि वो फॉर एग्जांपल 2050 आते आते, 60 आते आते या फिर 70 आते आते कार्बन न्यूट्रलिटी स्टेटस को अचीव कर लेंगे। स्पेसिफिकली इंडिया की बात करें, इंडिया ने कहा है 2070 आते आते हम ये इंश्योर करेंगे जितना कार्बन इंडिया से एमिट होता है उतना ही एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी भी हो, ताकि रिजल्ट निकले net zero emission, net zero carbon emission. समझ गए? इन सब देशों में ना यूरोपियन यूनियन सबसे ऊपर है। यूरोपियन यूनियन की कमिटमेंट ये है 2050 आते आते वर्ल्ड में यूरोपियन यूनियन पहला कार्बन न्यूट्रल रीजन बन जाएगा। और इसके लिए पिछले साल जुलाई में यूरोपियन यूनियन ग्रीन डील भी साइन हुई, ताकि यूरोपियन यूनियन को ट्रांसफॉर्म किया जा सके एक ऐसी सोसाइटी में जो फेयर और वेल्थी हो, लेकिन इसके साथ साथ रिसोर्स एफिशिएंट, मॉडर्न और कॉम्पिटिटिव इकोनॉमी भी हो। अब देखो यूरोपियन यूनियन को कार्बन न्यूट्रलिटी का स्टेटस अचीव करना है 2050 से पहले, और इसके लिए यूरोपियन यूनियन ने कुछ इमीडिएट टारगेट्स भी सेट किए हैं। For example fit for 55 package, इस पैकेज में क्या है, 2030 आते आते एमिशन को 55% तक कम करना है। अब इस पैकेज में ना एक प्रोविजन ये भी है, कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म। ये एक नया कार्बन प्राइसिंग सिस्टम है जो कि यूरोपियन यूनियन के द्वारा प्रपोज किया गया है, इंपोर्ट से संबंधित है। अब देखो यूरोपियन यूनियन में जो कंट्रीज आते हैं ना, उनकी शिकायत यह है हम तो क्लाइमेट चेंज पे बहुत ध्यान दे रहे हैं, हम डोमेस्टिक कंपनीज जो ज्यादा कार्बन प्रोड्यूस करती हैं उन पर टैक्स भी लगा रहे हैं, बट देखो अब बहुत से माल मान लीजिए दूसरे देशों से यूरोपियन यूनियन के मेंबर कंट्रीज में इंपोर्ट हो जाएं, वहां पे तो कार्बन टैक्स लगता नहीं है, तो वो प्रोडक्ट्स तो सस्ते यूरोपियन यूनियन में आ जाएंगे ना, डोमेस्टिक कंपनीज को नुकसान होगा।
तो यूरोप, ये इस प्रोविजन में क्या है, देखा जाएगा कि लोकल कंपनी जो कार्बन एमिट करती है उस पर क्या टैक्स लगाया गया है, बाहर से जो प्रोडक्ट प्रोड्यूस होकर आया है उस पर क्या टैक्स लगाया गया है। अगर कार्बन सिमिलर प्रोड्यूस किया है दोनों प्रोडक्ट्स के प्रोडक्शन में, लेकिन डोमेस्टिक कंपनी पर ज्यादा कार्बन टैक्स लगा है और बाहर वाले प्रोडक्ट पर टैक्स नहीं लग रहा है कार्बन टैक्स, तो हम लगाएंगे इंपोर्ट करते वक्त उस पर टैक्स। यह है कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म। समझ गए ना? सिंपल भाषा में बोलूं तो जो नुकसान हो रहा था यूरोपियन यूनियन की डोमेस्टिक कंपनीज को, क्योंकि ये तो कार्बन टैक्स लगा रहे थे, बट बाहर से जो माल इंपोर्ट होता है उस पर कार्बन टैक्स नहीं लगता था। फॉर एग्जांपल चाइना से इंपोर्ट हो रहा है, चाइना में प्रोडक्ट्स अंधाधुंध बनते हैं, कार्बन टैक्स नहीं लगता है, तो वो प्रोडक्ट्स तो सस्ते चले जाएंगे ना यूरोपियन यूनियन में, तो यूरोपियन यूनियन कंट्रीज को नुकसान होगा। तो इसकी भरपाई करने को लेकर यह टैक्स लगाया जाएगा, carbon border adjustment mechanism. But ना डेवलपिंग कंट्रीज को इससे शिकायतें हैं। पहली सबसे बड़ी शिकायत तो ये है कि ये डब्ल्यूटीओ के नॉर्म्स के अगेंस्ट हैं। डब्ल्यूटीओ के साथ साथ United Nations Framework Convention on Climate Change के नॉर्म्स के भी ये अगेंस्ट हैं, क्योंकि ये जो कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट प्रोग्राम है ना, इसकी सहायता से यूरोपियन यूनियन अपनी डोमेस्टिक कंपनीज को प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रही है। ये प्रोटेक्शनिज्म है। बट देखो डब्ल्यूटीओ में पहले भी मामले गए हैं इस प्रकार के, तो इन्वायरमेंट का ही अपर हैंड रहा है, इन्वायरमेंट को ही ज्यादा तवज्जो दी गई है डब्ल्यूटीओ के द्वारा जब टकराव होता है इस प्रकार के मामलों में। अब एक डेवलपिंग कंट्रीज की शिकायत यह भी है कि भैया चलो मान लिया आप टैक्स लगा रहे हो ऐसे प्रोडक्ट्स पर जो आप दूसरे देशों से इंपोर्ट कर रहे हो और उन पर वहां पे कार्बन टैक्स नहीं लगा है, लेकिन इससे जो रेवेन्यू आप जनरेट करोगे उस रेवेन्यू की सहायता से कम से कम क्लीन टेक्नोलॉजी तो दो ना डेवलपिंग कंट्रीज को, ताकि वो आगे जाके कम से कम कार्बन एमिट करें। लेकिन यूरोपियन यूनियन कहते हैं नहीं, उस रेवेन्यू जनरेशन का हम इस्तेमाल करेंगे यूरोपियन यूनियन के मेंबर कंट्रीज की इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए। तो ये डेवलपिंग कंट्रीज की चिंता की बात है कि आप हमारे प्रोडक्ट्स पे कार्बन टैक्स लगा रहे हो, लेकिन उस रेवेन्यू को कम से कम क्लीनर टेक्नोलॉजी के लिए इस्तेमाल तो कीजिए, आप तो उस रेवेन्यू को अपनी इकोनॉमी के लिए इस्तेमाल करने लगे। लास्ट में कहा जाता है, देखो इंडिया और यूरोपियन यूनियन काफी हेल्दी ट्रेड रिलेशनशिप शेयर करते हैं। यूरोपियन यूनियन इंडिया का थर्ड लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है और इंडिया यूरोपियन यूनियन का ग्यारहवां लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है। 2019-20 में दोनों का ट्रेड हुआ था 63.8 बिलियन रुपीस, जो इंडिया के टोटल ट्रेड का 11.1% है। ये डेटा काम आ जाता है आईआर में लिखने के लिए अगर स्पेसिफिक क्वेश्चन आ जाता है इंडिया और ईयू के बीच में। इंडिया का जो टोटल एक्सपोर्ट है ना, उसका 14% तो सिर्फ यूरोपियन यूनियन में है। इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं ट्रेड को और ज़्यादा बूस्ट करने के लिए, जैसे India European Union free trade agreement काफ़ी समय से लटका हुआ है, फिर से रिवाइव किया गया है, मतलब नेगोशिएशंस फिर से चली हैं ताकि इसको फाइनल रूप दिया जा सके। उम्मीद यह है 2023-24 में ये फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन हो जाएगा इंडिया और यूरोपियन यूनियन के बीच में। दोनों देखो क्लाइमेट चेंज के प्रति डेडिकेटेड हैं।
इसलिए दोनों मिलके एक ना बेहतर अल्टरनेटिव ढूंढ सकते हैं कि कैसे क्लीन और ग्रीनर टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल किया जाए कार्बन एमिशन को कम करने के लिए, बजाय के ये जो कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट प्रोग्राम है ना, इसके इंप्लीमेंटेशन के। इससे दोनों देशों की, मतलब European Union as a region की और इंडिया की इकोनॉमी को फायदा होगा। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया। अब चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल देखो एथिक्स से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से और जीएस पेपर फोर एथिक्स से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? देखो सुप्रीम कोर्ट की ना दो जज बेंच का एक जजमेंट आया। कौन से केस में? Apex Laboratories Private Limited versus Deputy Commissioner of Income Tax large tax payer unit second के केस में। इस केस में क्या था, जो एपेक्स लेबोरेटरीज है ना, ड्रग मैन्युफैक्चर करती है, फॉर एग्जांपल डिडक्शन मांग रही थी कि हम डॉक्टर्स को ना फ्री में चीजें देते हैं तो इनकम टैक्स में इसके लिए हमें डिडक्शन मिलना चाहिए। बट सुप्रीम कोर्ट ने इनकी पिटीशन को डिसमिस कर दिया अपेक्स लेबोरेटरीज वालों को, हम आपको नहीं देंगे इनकम टैक्स में डिडक्शन, किसके लिए? आप डॉक्टर्स को फ्री में चीजें देते हो इसलिए। सुप्रीम कोर्ट ने क्यों नहीं इनकम टैक्स में डिडक्शन देने दिया? क्योंकि देखो ये जो फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज होती है ना, डॉक्टर्स को बहुत सारी फ्री में चीजें देती हैं जो कि लॉ के अगेंस्ट है। अब डॉक्टर्स जिस चीज को फ्री में लेगा, फॉर एग्जांपल किसी ड्रग कंपनी से फ्री में चीजें ले ली, तो डॉक्टर क्या करेगा, उस ड्रग को ज्यादा प्रिस्क्राइब करेगा पेशेंट्स को। ये देखो एज ए मेडिकल प्रोफेशन के अगेंस्ट है। अब आप बोलोगे दवाई अगर सही है, एमआरपी पे चीजें मिलती हैं तो क्या दिक्कत है? देखो जो ये फार्मास्यूटिकल कंपनीज होती है ना, खर्चा तो उनका हो रहा है, तो दवाई की जो कॉस्ट है ना उसमें सब कुछ शामिल होता है, ये जो मार्केटिंग टेक्निक्स हैं वो भी शामिल होती हैं। तो पेशेंट्स को तो दवाई महंगी पड़ रही है ना, क्योंकि ड्रग कंपनी ने अपना सारा खर्चा देखते हुए दवाई की कीमत तय की है कि हमने ड्रग मैन्युफैक्चरिंग में इतना पैसा इन्वेस्ट किया, डॉक्टर्स को फ्री में चीजें दी, सब कुछ मिला के वो दवाई की कीमत तय करती हैं, तो पेशेंट को नुकसान होता है। काफी बार फिर डॉक्टर्स सही दवाई नहीं प्रिस्क्राइब करते, जिन कंपनी से उनको ना फ्री की चीजें मिली हैं वो दवाइयां ज्यादा प्रिस्क्राइब करती हैं, तो ये अनएथिकल है और इलीगल प्रैक्टिस है, इस पर रोक लगी हुई है। एमसीआई जो पहले Medical Council of India body हुआ करती थी ना, बाद में ये रिप्लेस कर दी गई नेशनल मेडिकल कमीशन से। एक केस सामने आया था, कंपनी जो है ना डॉक्टर को फ्रीबीज दे रही थी, फ्री में चीजें दे रही थी ताकि डॉक्टर्स अवेयरनेस क्रिएट करें एक हेल्थ सप्लीमेंट के द्वारा जो कंपनी क्रिएट कर रही थी। उस हेल्थ सप्लीमेंट का नाम था जिंकोविट। और आप सोच के देखिए कितना ज्यादा अनएथिकल है। फ्रीबीज के चक्कर में एक एक पेशेंट होता है ना, पेशेंट वो अपनी पूरी जान डॉक्टर के हाथों में रख देता है कि बस आप जो कहोगे मैं वही करूंगा।
इवन जब डॉक्टर महंगी दवाइयां प्रिस्क्राइब करते हैं ना, पेशेंट नहीं भी अफोर्ड कर पाते ना, वो बेचारे कोशिश करते हैं कि कहीं ना कहीं से खरीद रहे हैं, डॉक्टर ने ये बताया है ये खरीदनी है। लेकिन अब उस चीज का फायदा उठाया जाए, उस ट्रस्ट को खोया जाए अगर डॉक्टर के द्वारा जिस दवाई को प्रिस्क्राइब किया जा रहा है उसमें डॉक्टर के वेस्टेड इंटरेस्ट है, तो ये पूरे प्रोफेशन पे एक धब्बे की तरह है। मैं इसको मैं मैं ना इसका आपको पर्सनल एग्जांपल देता हूं। अगर देखो मान लीजिए स्टूडेंट्स एक टीचर में ना ट्रस्ट रिपोज करते हैं और अगर टीचर गलत गाइडेंस दे दे, जैसे मेरे पास ना बहुत सारी पहले बुक्स आती थी, आजकल तो कम हो गई, जैसे दिशा पब्लिकेशन की, अरिहंत की, और वो बोलते थे कि सर आप हमारी बुक रिकमेंड कर दीजिए, हम आपको एक लाख रुपए दे देंगे, पचास हज़ार रुपये दे देंगे, एक वीडियो बना दीजिए। आपने देखा होगा कई जैसे यूट्यूब पे कई बार ऐसी वीडियोस बनती भी हैं पर्टिकुलर बुक को रिकमेंड करने के लिए। कई बार बहुत फ़ोन भी आते थे, मैंने उनको कभी एंटरटेन नहीं किया। मैंने उनको साफ बोल दिया था कि भैया जो बुक मैंने पढ़ी नहीं वो मैं कैसे रिकमेंड कर दूं। और जो लोग काफ़ी समय से ONLYIAS को फॉलो कर रहे हैं वो इस बात को जानते भी होंगे, मैंने तो कभी बुक कोई बुक रिकमेंड की ही नहीं। अगर थोड़ा सा आपको एक मिनट आपका लूँ तो मैं बताता हूँ कि मैं बुक क्यों नहीं रिकमेंड करता। जब मैं स्टूडेंट फेस में था ना, तो लाइब्रेरी में ना एक स्टूडेंट मेरे पास में आया और उसने बोला कि मतलब पूछा कि जैसे ज्योग्राफी के लिए क्या पढ़ना चाहिए। तो मैंने उसको बोला कि देखो मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकता हूं, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं कि मेरा जो एक्सपीरियंस है ये बुक पढ़ने का आप पे लागू होगा, क्योंकि ना बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। मेरा इंटरेस्ट है क्या नहीं है ज्योग्राफी में, मुझे ये लैंग्वेज आसान लग रही है, मुश्किल लग रही है, मैं याद कर सकता हूँ फैक्ट्स को या फिर नहीं कर सकता हूँ, या फिर मेरे कंसेप्ट बनाने की पावर ज़्यादा अच्छी है कि नहीं है, मेरी लिंक बनाने की पावर कैसी है। तो इन फैक्टर्स को देखते हुए मुझे ये बुक सही लगी फॉर एग्जाम्पल। लेकिन अल्टीमेटली ना आप अपना फैसला लीजिए, किसी की बात को ना फेस वैल्यू पे मत लीजिए कि इसने बोल दिया तो यही पढ़नी है। तो बात करते करते ना मैंने देखा उसको, उसकी आंखों में ना आंसू से आने लगे, मतलब रोया नहीं लेकिन वो लगने लगा जैसे आवाज भर नहीं जाती। उसने बोला कि भैया मेरा ना किसी ने ना बेवकूफ बना दिया। उसने मुझे कहा कि ना हिस्ट्री के लिए विपिन चंद्रा पढ़ लो, तो मैंने ना मोटी वाली बुक पढ़ ली, मुझे ना 20-25 दिन लग गए उस पूरी बुक को पढ़ने में। और अब मुझे पता लगा कि सारी दुनिया तो स्पेक्ट्रम पढ़ती है, स्पेक्ट्रम से आती हैं चीजें और स्पेक्ट्रम मैं पढ़ लेता। तो मुझे उस दिन एहसास हुआ कि किसी को आप बोल तो देते हो कि ये बुक पढ़ लो, ये बुक पढ़ लो, लेकिन उस बेचारे का ना कितना नुकसान हो जाता है। कई बार वो आपकी बात को फेस वैल्यू पे ले लेता है, ये पता ही नहीं लगता। इसलिए हमेशा आपको मैं एक ही चीज रिकमेंड करूंगा कि आप ना अपनी स्ट्रेंथ एंड वीकनेसेस को भी देखिए। किसी की बात को ना इस यूपीएससी की तैयारी के दौरान ना बिल्कुल फेस वैल्यू पे मत लीजिए, इसने बोल दिया तो बोल दिया, ऐसा कब कभी मत सोचिए। कोई भी डिसीजन लेते वक्त, ना सिर्फ बुक का फैसला और कोई भी फैसला होना, बिल्कुल फेस वैल्यू पे मत लीजिए, अपने रैशनल माइंड का इस्तेमाल कीजिए और उसके बाद डिसीजन पे पहुंचिए।
लास्ट में ना फिर से इस आर्टिकल पे आए तो लास्ट में ना राइटर काफ़ी अच्छा सजेशन देते हैं। जैसे ना राइटर बोलते हैं, आप ना ड्रग्स के मामले में ना कुछ ऐसा मैकेनिज्म इस्टेब्लिश कर सकते हो कि सब कुछ फेयर मैनर में हो। फॉर एग्जांपल ऑडिटिंग कंपनीज के पास में हो ये तय करना कि ड्रग को मैन्युफैक्चर करने में कितना पैसा आ रहा है, कितना कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन है, कितना सेल्स पे खर्चा आ रहा है, मतलब सारी चीज़ प्रॉपर पब्लिक डोमेन में हो तो काफ़ी अच्छा हो। हालांकि इनका सॉल्यूशन जो है ना वो काफ़ी एक्सट्रीम है। ऐसे तो कोई ड्रग मैन्युफैक्चरिंग कंपनी फिर इनोवेशन नहीं करेगी ना, वो रिसर्च नहीं करेगी अगर आप प्रॉफिट को बिल्कुल ही बांध के रख दोगे। लेकिन है राइटर का सजेशन अगर इंप्लीमेंट होने लायक होना तो तो ठीक है कि अगर इससे होगा क्या, इससे फायदा ये होगा पता लग जाएगा कि हाँ वो क्या क्या इन्वेस्ट कर रही हैं और इससे ड्रग्स की जो कॉस्ट है वो कैसे बूस्ट हो रही है। समझ गए? तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया एथिक्स से संबंधित। ये थी हमारी आज की डिस्कशन। फिलहाल इस डिस्कशन में इतना ही है, तीन इश्यूज आज हमने डिस्कस किए। Thank you, thank you very much for discussion.